Disney+ Hotstar पर एक मूवी आई है Good Luck Jerry, जो Dark Comedy मूवी है और फिल्म के स्टार्टिंग क्रेडिट्स में वो खुद ही बता देते हैं कि ये मूवी कोलम्मो कोकिला मूवी से ही इंस्पायर्ड है। I mean technically वो एक Remake है जो मैंने नहीं देखी है, सो मैं इसे एज अ फ्रेश मूवी ही जज करने वाला हूँ। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Good Luck Jerry कहानी है एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली की, उस फैमिली में रहने वाली लड़की जेरी की, जो पैसे कमाने के लिए कभी मसाज करती है, कभी मोम में मोमोज बेचती है। पर लाइफ में आता है ट्विस्ट जब मां के कैंसर के इलाज के लिए चाहिए होता है ढेर सारा पैसा एंड अपेरेंटली एंड एक्सीडेंटली उसे एक ऐसा रास्ता पता चलता है जिससे वो क्विकली पैसा कमा सकती है, ड्रग्स बेचने वाला रास्ता। और उसके बाद उसकी लाइफ कैसे पलटी खाती है, कितने ट्विस्ट एंड टर्न से भर जाती है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। वैसे ये मूवी सिर्फ दो घंटे के आसपास की ही है, उससे भी कम है एक्चुअली, और ये एक Dark Comedy फिल्म है। इस फिल्म में मजबूरी में आकर जेरी ड्रग्स बेचने वाले गैंग से मिलकर पैसा कमाना चाहती है, पर आप ऐसा काम मत कीजिएगा। पैसे का इंपॉर्टेंस जरूरी है, पर वो किस वे से कमाया जाता है वो भी बहुत ज्यादा मैटर रखता है। तो सबसे पहले तो पैसे कमाने की साइकोलॉजी को समझिए, जिसके लिए आप सुन सकते हैं the psychology of money के इस बुक समरी को, जो अवेलेबल है कुकू एफएम पर, वो भी हिंदी में। कुकू एफएम इंडिया का लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है 4.5 प्लस की Ratings के साथ, जिसमें है हजार घंटे से भी ज्यादा का क्रिएटिव कंटेंट और नॉन फिक्शन ऑडियो बुक्स की ह्यूज लाइब्रेरी, जिसमें biography, motivational, suspense, thriller, comedy, crime, historical और EDUCATIONAL पर बेस्ड ऑडियो बुक्स अवेलेबल है, वो भी हिंदी, मराठी, इंग्लिश और ढेर सारे अदर रीजनल लैंग्वेजेस में। और ये सबसे इजीएस्ट वे है अपने नॉलेज को पॉजिटिव वे में ट्रांसफॉर्म करने का। जनरली इसका कॉस्ट 399 पर ईयर है, पर मेरी डिस्क्रिप्शन के लिंक पर क्लिक करके मेरा Coupon code YOGI50 use करने पर आप में से 250 यूजर्स को मिलेगा 50% डिस्काउंट, यानी एक साल का सब्सक्रिप्शन सिर्फ 199 में। तो जाओ और आज ही कुकू एफएम डाउनलोड करो। अब देखो, क्योंकि ये एक Remake फिल्म है तो Bollywood को गाली देना तो बनता है, दे दो। आपका मुंह गाली देते देते थक जाएगा, पर भाई साहब Remake की दुकान बंद नहीं होगी। तो इससे अच्छा हम इस फिल्म पर ही फोकस कर लेते हैं। आपने ओरिजिनल देखी है तो इसे मत देखो, जिन्होंने ओरिजिनल नहीं देखी है वो इसे देख सकते हैं। Problem solved. पर बात अगर इस मूवी की करें तो देखो, Jahnvi Kapoor मुझे किसी भी एंगल से एक्टर नहीं लगती है। आई मीन मुझे पर्सनली उससे कोई दिक्कत नहीं है, कोई हेट नहीं है, बट उनसे कई गुना अच्छी एक्ट्रेसेस है जो ये रोल कर सकती थी। बट एनीवेज क्या बोले, उनकी एक्टिंग ठीक ठाक है। यूपी के लड़की का रोल तो किया है, बट वो यूपी वाला एक्सेंट जो होता है ना, वो पूरी तरह पकड़ नहीं पाई। आप बहुत बार उनके मुंह से प्रॉपर हिंदी सुनोगे, जो सुनने में कभी कभी ऑकवर्ड सा लगता है। एंड I am sure अगर आप यूपी से हो तो, तो भाई साहब आप ढेरों गलतियां निकाल सकते हो। फिल्म के प्लॉट की अगर बात करें तो अगर आपने एक चालीस की लास्ट लोकल या दिल्ली बेली या वो एक मूवी आई थी यार कुणाल खेमू की सूटकेस वाली, हाँ लूट केस, अगर ये सब मूवीज देखी है तो इन सब की एक मिक्स फीलिंग्स आ सकती है। अगर वो देखी है तो, मैंने देखी है तो मैंने बहुत ज्यादा रिलेट कर लिया था। तो बेसिकली इस मूवी का प्लॉट सिंपल सा है, मूवी को ज्यादा खींचा नहीं गया है, मूवी स्मूथली चलती रहती है, ऐसा कोई बहुत ज्यादा सोचने पर मजबूर कर देने वाली मूवी नहीं है। इसे हम Dark Comedy की बजाय लाइट हार्टेड Comedy भी बोलेंगे तो भी चलेगा। बट किसी मूवी को Dark Comedy इसलिए बोला जाता है क्योंकि उस फिल्म के जरिए या तो वल्गर बातों पर फोकस किया जाता है या ऐसे सोशल इश्यूज पर जिस पर ओपनली बात नहीं की जा सकती। तो इसमें ड्रग्स, ड्रग्स माफिया और कुछ एक वल्गर शब्द है जिससे ये एक Dark Comedy बन जाती है, पर बहुत ज्यादा नहीं है। वैसे सच बताओ तो इसके Comedy में उतना ज्यादा दम नहीं था, एक्सेप्ट दीपक डोबरियाल। हालांकि इनका कैरेक्टर काफी नॉनसेंस है, बट पूरे मूवी में अगर कोई सबसे ज्यादा आपको पसंद आएगा ना तो वो यही है। एक बड़बोले आशिक का रोल इन्होंने किया है जो टाइम आने पर फट्टू बन जाता है एंड उन्होंने उस कैरेक्टर में जान डाल दी है। बाकी इसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स है, छोटे मोटे, पुलिस है, ड्रग्स वाली गैंग है, हीरोइन की फैमिली, ड्रग्स को बेचने वाले, खरीदने वाले, और हर किसी ने अपने अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट देने का पूरा ट्राई किया है। देखो मूवी खराब है ऐसी बात नहीं है, यानी अगर आपके पास कोई दूसरी मूवी नहीं है देखने के लिए और टाइम पास के लिए कोई मूवी देखना चाहते हो तो ये एक टाइम पास ऑप्शन है आपके पास, जिसको देखो, एंजॉय करो और भूल जाओ, क्योंकि याद रखने लायक ऐसा कुछ है नहीं इस फिल्म में। बस फास्ट पेस्ड है, आपको एंटरटेन जरूर करेगी। फर्स्ट हाफ में एक्चुअली ज्यादा अच्छी है मुकाबले सेकंड हाफ। सेकंड हाफ में जैसे ही मूवी घुसती है थोड़ी मोनोटोनस सी स्टोरी हो जाती है एंड अगर बात क्लाइमैक्स का करूँ ना तो वो इससे भी ज्यादा अच्छा हो सकता था। तो ओवरऑल अगर बात करूँ तो it's a one time watch movie. मैं दूंगा इस मूवी को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। और हाँ, मेरी डिस्क्रिप्शन लिंक से कुकू एफएम डाउनलोड करना ना भूलना। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।